हाइफ लास् सिरीओ में हमने कवर किये ओ एप जेक्टिव रिलेटे तो फेस्बूख एड बट इन दिस वीडियो आइड और और प्रसूर्व एड कोकुएंग एंड दर बिल्लिस एटिंग्स एड इस वीडियो में हम कवर करेंगे हम पॉच्ण अ किस तरीके हैं तो आपको जाना है create, then आपको जाना है add, जैसे आप इस पर click करेंगे तो यहाँ पर आपको पास options आएंगे, आपको जाना है ads manager के अंदर billing, billing के अंदर जैसे click करोगे आप, तो billing के अंदर यहाँ पर आपको payment setting method आपको क्या करना है add, तो हमें यह अभी जो हम कर रहे हैं यह personal ad account है, तो personal ad, जब भी हमें add चलानी होती है, तो ads के लिए हमारे लिए main focus होता है, कि हमारे जो ads है, तो हमें पहले payment method को setting करनी होती है, और उन्हें add करना है, क्योंकि without payment add के आप add को run नहीं कर सकते हो, तो पहले हमें payment setting सेखने हैं, किस तर यहां से आप options आ रहे हैं, debit यह credit card के through payment add कर सकते हैं, add coupon से या फिर net banking से या फिर paytium से, like अभी मैं paytium से अगर कुछ money add करती हूँ, तो यहां पर जाना है paytium, then यहां पर आप करोगे continue, like money हाप 100 rupees, तो आप 100 rupees, आप कुछ भी इसमें add कर सकते हो, क्योंकि आपको add चलाने के ल दिखा हुआ है, तो आप अपने यहां से payment कर सकते हो, add कर सकते हो, अभी आपके कोई add चला नहीं हो, सिर्फ आपकी तरह से जैसे हमारे पास paytium होता है, paytium हम wallet add कर लेते हैं, हम से use नहीं कर रहे हैं, but ऐसी हमें add चलाने के लिए, हमें पहले अपने facebook add के लिए wallet में पैसे add क करने होते हैं, तो जैसे हमने यहां से आप paytium से credit card, debit card, किसी से भी आप payment क्या कर सकते हो, add कर सकते हो, after login, अभी फ्लाल में है, यहां पर जैसे आप इसको अपनी payment करना चाहते हो, तो जैसे after login वाद आप क्या कर सकते हो, जैसे हम सीधा make payment पे जाओगे, तो login करने के लिए बो इसके बाद हमें क्या करना है, आपको जाना है, इसी के अंदर यहां पे options आ रहा है, add account, add account पे जैसे हम click करेंगे, तो यहां पे आपको अपने, जैसे मैंने account का नाम दे दिया, जो मुझे add challenge, digital marketing course, business का नाम दे दिया, GITM, यहां पे आपको information अपनी fill कर लेनी है, ठीक है, then आ आपको यहां से अपना यह सारी information क्या करनी है, save करनी है, तो आप इस तरीके से आप अपने account की details को क्या कर सकते हो, add कर सकते हो, next अब हमें करना है, इसमें add people, हमें people को adds करना है, add people में जैसे click करेंगे हम, तो इसमें हमारे पास different options आ रहे हैं, हमें इसमें अपने add चलाने के ल friend होना चाहिए, तो जो हमें friends को roll को हम देते हैं, तो उसमें तीन चीज आती है, एक आता है, उसको हम क्या roll देना है, add account admin, add account advertiser, add account analyst, जिन्हों का roll समझते हैं, लाइक जैसे मेरे को एक friend है, ASDE, ठीक है, अगर मैंने उसे permission दी, AJ admin, वो पूरी Facebook add को क्या कर सकता है, control कर सकता है, इतना ध्यान रखना है कि वो जो हम जो roll प्रोवाइड कर रहे हैं, वो हमारा Facebook का क्या होना चाहिए, friend होना चाहिए, अगर मैंने उसे roll दे दिया, AJ advertiser, तो सिर्फ वो add run कर सकता है, अगर मैंने उसको analyst का roll दिया, तो वो सिर्फ क्या कर सकता है, कि add आपकी सिर्फ analyst करता है, I hope यह clear हो गया होगा, if you have any doubt related to personal add account, please mention in the comment section.